ओम स्वर्वे मुमुक्षु भायोबेनों ने आत्मभावे वंदन कोरोणा महामारी अने मार्च मिना थे आपणा ओनलाइन स्वाध्या चाले छे अने आपणे आ स्वाध्या अने श्रीविर नाम माध्यम थे एक विजानी साथे परिचे केड़ भी रहा छे अने एम श्रत्तत आध्ये दोर चाले छे यहमा आ सप्टेम्बर मेना इनो आपणो आ युवाश्वाध्या आए कि जिने आपणे अत्यारेश्रूप सर्वाध करी शो दर वक्ते केतो हो छो के युवाश्वाध्या आए एकले इनो लाब खाली युवानोद लेश्या के होना जिने पन लाब लेवो हो ये बद्दा लेए शाके पन आश्वाध्या नू नाम इवाश्वाध्या आपएलू छे शर्वाध्या अंदर तो पेला आपड़े खाली युवालोको जाश्वाध्या नो लाब लिये युवाश्या आजण करे लो होतू और पछी अनुक्रमे इ आग अने प्रेम ना पुष्पो अहम आ जी स्वाध्या इचे इनी अंदर जिने के सामानिय जी जी जीवन चे वेवारिक जीवन चे ए जीवन ने मुख्य पने राखी अने आ अहम नू श्वारूप दर्श्वावमा आवेलू छे साथे साथे क्याक आध्यात्मने पन वनेलो छे पड़ा आपने तो आध्यात्म मार्गना पन थी अने आ अधियत्म मार्ग ना पंथि अने मार्ग ग्रहन कहिरा पछी ये मार्गों पर थोड़ू गणु चाल्या होई अने ए पछी ज्यारे आ शब्दा आवे अहम ज्यारे ए अहम सु ये मुमुक्षुने तो ख्याल मा होव जुई है किमके हकीकत नी अंदर अन्ना दिथी आपनों जे संसार चाली रहा चे जन्म मरण जन्म मरण चाली रहा चे येनों मोड बैजिक कारण अहम चे इटले के अहम अने मामा कि जे मोह राजयना मंत्रों चे अने इने आख्खा जगत ने आंधड़ू बनाई जी दूशे अने एना थी संसारी जीव चारे गति नी अंदर जन्म मरण जे करी रहा चे दुख दुख अने दुख भोगवी रहा चे ये आहम नी आग केवी होई ये तो सामान्यारी ते दरेके दरेक संसारी जीव पोता ना अनुभवती ज कई शक है के आ संसार नी आग केवी चे जे आहम चे तिया जीव पोते पोता नी जातने उड़क तो ना थी पोते जे शरीर धारण केरू ये शरीर एज हुँ अने एज शरीर मां मारा पड़ानी जे मानियता शे एज मुख्य पड़े जीव नो अहम चे अने ए अहम नी आग जीव ने सतत बाईळा करे शे अन्य ए अहम नी आगने कैंक शान्त करवाने माटे थे ने प्रेम ना पुष्पो इतले के आप प्रेम नामनो जे गुण छे आपनी अंदर विक्षाव हो जोई है आम के ये तो अहम जे ना थी आखो संसार अन्य संसारी जीव के जे अगनान भाव नी अंदर मोभाव नी अंदर विश्रय ने करसाई नी आश्रक्ति धरावच जे जीव से के जे सतत कर्मनों बंधन कहिराज करेचे कहिराज करेचे अन्य विजीरी ते आपने अहम एटले के अभिमान ए रिते जो विचारी है तो आज जीवनों जे सरीर एज हूं इवी जे मानियता छे ने एज एनों मोट्टा मोटू अभिमान छे अन्य ए अभिमान छे अन्य अभिमान छे इनी शाथे मद लागेलो छे अन्य एजे मद छे एना आठ प्रकार छे जनान मद, पुजा मद, कुड मद, जाती मद, बढ़ मद, रूप मद, तप मद, शरीर मद आउप्रांद पॉण जे बिजा अनेक प्रकार ना जे मद छे ये बहत धान श्रमावेश अनी अंदर थाई जाए अन्य ए मद ज जीवने दुखनू कारण बने छे तो हवे आम बेजिक आ अहमने आगने प्रेमना पुष्पो नी शर्वात करता पेला अपने थोडिक आध्यात्म साथे वणाएली वात जोई हवे आपड़े आ मुड वात सरु करिये अन्य एजे वात सरु करिये ची एनी अंदर प्रशंग होचे अन्य ए प्रशंग होचे एनी अंदर नो आ पेलो प्रशंग के पार्टी पूरी थाई करोंडा नी अंदर तो पार्टी ने जल्सान बुदू बन थाई गिए बदानु एकले पार्टी नु नाम आवे जरा लोको ने आम आख होची थाई पान अनी अंदर अजे पेलो प्रशंग शे अनी अंदर पार्टी पूरी थाई खाणी पीनी औने भर पट्टे मनोरंजन नो कार्य ग्राम शफडता पूर्वक पूरो थाई भाग लेनारा बद्धाने ते दिवस यमनो धन्य थाई होई कि वो शंतोस जन्नाक अनुभव थाई साचा खोटा विवेक नी वानी वहावी अने बद्धा पत्पताने घेर रवाना थाई जेने पार्टी नो आयजन कही रूतो यने बहुत सारी पार्टी वगरे अनेक रिते वखान कही रा अने बद्धा पत्पताने घेर गया एक भाई घेर पहुचिया इटले अमना पत्निय पूछिऊ कि के वी रई पार्टी तो भाई केशे आम तो सारी आती पार्ण पाण सूं तो के यजबान बहुत अभिमानी बनी गया तो जाने के एज आवी पार्टी आपी सके अने बिजाए आवी पार्टी कदी जोयज ना हुए त्यारे एनी पत्नि पुछे चे के एभिमानी लागे एवी कोई घटना बनी? घटना मा तो शूं हुँ जरा मोडो पड़ियो पार्टी मा प्रवेश्य त्यारे पेला ए हसी ने हाथ मिलावी ने मने आवकार्य तो खरो पण मारी हेस्तियत ना मानस नो कोई विशेश श्वागत करवू जोई है इनो इने ख्यालत ना आव्या अभिमानी ना जोई होई तो तो हवे आ प्रशंग एक होचे के मान, स्वामान, जीवने बदे क्याने क्या केवी केवी रिते आड़वावतू होई छे इटले ए स्वामान जी आड़वे, इवी जे आ प्रशंग नी वात जेनि अंदरा एक वात कि एनो जो विचार करें तो दरेके जीवनेम ठाए कि मने पण आम सियोदु मने पण आम सियोदु hå आ वक्ते आवीरत आम थायोदु ॥॥ यऌ आ वक्ते आविं थायोदु तो अवे केछे के मनो वैग्नानिक विश्लेशन मा तमने पन डूची होई तो उपरनी वादचीत मा थी तमे पन एक पड़ मा पकड़ी पड़ो के यजमान करता पण आपना सज्जन वधारे अभिमानी आता एक तो पार्टी मा मुड़ा पहुचिया तेनू कारण ए न होई शके के आज इते बद्धानू विशेश द्यान खेचवा मागता आता वड़ी पार्टी योजना दा यजमाने तो पार्टी योजना दा यजमानने तो अनेक महमान उनू श्वागत करवानू होई इतले ए विचारो वधारे समय पाण के विरीते काड़े उपरांत पोतानी हेश्यत विजाना करता घणी वधारे से एम जातेज नक्की करीने ला रा अहमने विशेपाण खुड़ो विचार करवो जोई है पोतानी हेश्यत विजाना करता घणी वधारे चे एम जातेज नक्की करीने लेना रा अहमने विशेपाण थोड़ो विचार करवो जोई है तो आपने एक प्रसंग जोय है अहमनो अन्ने ए प्रसंग यह है कि कोई ने कोई रिते कोई ने कोई निमिते प्रसंग चे एक अभिनेत्री नी वात मने याद आवे चे फिल्म ख्षेत्रे एनू नाम जानीतु आतु आतु एनिज कख्षा नी एक बिजी अभिनेत्री पणाती है एक बन्ने वच्चे गड़ा काप हरिफाई चालती समय मढ़िये मन्ने जणी परस्पनों वाकू बोलवानों लाग चुकती नहीं एक त्रिजी अभिनेत्री अतीस है सालश वभाव नी होई अन्य आप बन्ने नी बेहन पणी रही शकेली एक वकर ए आभिनेत्री ने मढवा आवी ज़े सालश वभाव नी अभिनेत्रिया दे आडिये वड़ी वातों पूरी थाई ए पहलाज पूछिऊ के हमना पेली ने मढ़ेली के केचा हा एनने त्यां थी शिद्धी अहिया आभिछू एम मारे विशे केई वात थाई पेली आतुरता थी पूछिऊ तो केचा घणी वातों थाई तो पूछे चाहा अभिनेत्री के शू केती हती है आम तो तारा वखाण करती हती है पौण पड़ी पाचा पौण आयवा लेके चे पौण सू जल्दी कहे एक केती हती के तारा मा अनेक गुण होआ छता तू अभिमानी शे इटले पाची पड़ी जाये शे तू जो एदोश काड़ी नाखे तो लोकों तारा पागने पुझे है अवे आभिमानी शब्द साहिंब्डो आभिनेत्री है इतले हूँ अभिमानी एप आगल ने केजे के मने स्रमजवा मा इने भयंक और भूल करी से जगतनी शुंदर मा शुंदर अने वधारे मा वधारे बुद्धी साड अभिनेत्री एवी हूँ हूँ अभिमानी होई शकुज से रित है तो आ नीर अभिमानी बाई नो प्रत्यक शब्द तेना अभिमान नो केवो रन टंकार करी रहा हतो ए आपने जुयो पोतानी जातने निर अभिमानी माने चें पने एक श्रब्द यंदर आम क्यो अभिमान जण की रहा हुचे अनना पछि अपने आपणे आभ ये प्रशन जोया अभिमान माते ने एमाय आपने अपने पन कोई आपना वखान करी है नी शाथE साथE आपनी टीका पन करे ली आशा ने त्यारे आपनी आंदर क्यावा प्रतिभाव उबाथता आशे वह त्रीजी वाद के राधा क्रश्णन बारत ना था ठीक पन अखा विश्वना माननिय चिंतक गणाया आता अंग्रेजी बासा पर अधभूत कावू गंगादाराजेवी शैली अने मनकामा परवाईला दोराजेवी तरक नी शडंग शुत्रता इमनी विशेश लाक्षनिक ताव आती विवेक अने शमन्वई इमना जिवन शुत्र आता इमने लख्यू छे के अहम ब्रह्माश्मी अने आई एम नथिंग हूँ शुन्य छो आप बनने तार्तम्या शमान छे अहम ब्रह्माश्मी आएक वाद अने आई एम नथिंग है अने आप बनने तार्तम्या शमान छे परश्परना पुरक छे के विरोधी छे इम केवानों खुबज मुस्केल छे आज ए अहम छे तेनी ओड़क माटे वेदकार्णो रुशी मत्तो अतो आधुनिक मनो विग्णान अने दर्शन सास्त्रों के जेने एज मत्ता मननी पेदास छे फर दिखाओ आधुनिक मनो विग्णान अने दर्शन शास्त्रों एज मत्ता मननी पेदास छे सेनी माथा मन, तो के आहम नी उडखान, आम जो ये तो सामान्य जी जीवा छे के जने अंतकरन अंदर आत्यात्म अव्योद न थे प्रवेश्योद न थे थोड़ो गुण आए वचे थोड़ो गुण धर्मा करेछे, ये बहुत दने, आहम नी जी वात होई ने, ये अजी समझाई नी, ख्याल बनना आवे, मुश्केली, जरे अपना बद्धा मुमुक्षो न शंपूर न शंमुद आई, बद्धा न, ये माना लगबग बद्धा आहम भी से तो जानता जाशे है, जानता हासे हैं नहीं, पन जानता होवा जोई है, सामाटे, तो के एने दूर करव अपनों, पुरुशार्थ करवानों छे । जे आ अध्यात्मनी आखी प्रक्रिया छे । पुरुशार्थ न शे बदा करम छे, करम न अंदर आहम ए दूर करवानी आखी प्रक्रिया रहै ली छे इटले मुमुक्षवने तो आ अहम इटले शू एनों ख्याल होग जोई है तो हवे आ राधाक्रश्णनी जे वातावे छे कि आ अहम छे तेनी ओडखान माटे वेद कार्णों रुशी मत्त तो हतो आधुनेक मनो भिग्णान अने दर्शन शास्त्रों एज मत्तामण नी पेदास छे ए मत्तामण मा युगो वहे गया छता अहम नी ओडखान नी दिशामा एक डग पौन आगड भरायो होई एम लागतू नती एनि ओडखान मा आप एक डग पौन नती के आगड भरायो हो अने एटलेज जिवो जन्म मरण जन्म मरण करी रहा छे तो मानवीरों मुट्टम मुट्व प्रस्ण चे अहम नी ओडखान पौन मारा माते श्रवाल विजोज छे आवी ओडखान माटे लाखो माथी एकाज जन्म प्रयात्ना करे छे वामने ओडखान माते बाकिना तो एक ब्रह्मनाना जगत माँ जिविया करता होई छे से शृत्षिता तो पोते जन्म अभ्यास करे अभ्यास करें जन्म माते प्रुशार्थ करें एमा बादका क्या आए ने क्या आए कुई ने कोई जोगती इप्रह्मना जगत जगता है is माँ लाखो माकडाज एकज व्यक्ति अभी होई कि इनो यथा तथ्यरिते पुरुशार्थ करतो होई अन्य एमापाण कोकज व्यक्ति होई कि जे प्लहम ने दूर करी अन्य पोता नी जात ने ओडखी शके तो आप शर्वपली राधा करश्णन नी आपड़े वाद जोई हवे एना पछी नो आ एक प्रशंग छे एक खिश्कोली नो प्रशंग छे आपण नेम लागे के अभीमान छे एक खाली मानस ने जोई परण आ खिश्कोली नो प्रशंग के वो छे के एक खिश्कोली याती इने नधी पार करवी याती पूल शामे जoteो और नधी नू वहण जोई अन्य एधु जी गई दर्मियान तयां एक हाथी आवियो खिश्कोली ये पुछियो के हाथी भाई तमें क्यां जाऊ छो हाथी के सामे पार तो खिश्कोली के मने तमारी शाथे लई जशो खिश्कोली हाथी उपर शवार थे गई हाथी ना चालवा थी वर्षो जुनो लोखंडी पूल दुरुजवा लागयो हाथी ये पोता नी जड़ब थोड़ी उच्छी करी औने उच्चे स्वासे चालवा माण गयो थोड़ी बारे शामो किनारो आगयो औने शुंड़ना शाहर लए औने खिश्कोली नीचे उत्री गई पान नीचे उत्रे ली खिश्कोली नू गवरव माई ने तो नाच्वा लागे तो आथी ये बूचियो के के म नाचे चे तो के आजे में एक अजब काम करिया अपने बने मड़ी अन्या डोसला जेवा पूल ने ठीक ठीक हच मचा भी नाख्यो मुर्क खिश्कोली नी आ अभिमानी वाणी नो कसोच जवाब आप्या वगर हाथी तो तियां थी चालतो थे गया कदाच इने खबर नी हुए याद पड़ नी हुए के पूल हच मची गया तो नाननो मानस जयारे मोटा नो श्रत्वारो पामें ।यारे तेनु औहम आमाजवाकरिया श्या आ वात आवि यहनीन्दरा एक मैने वात यादावी अपनगत समयदे हुँ उच्छ होचे पण यह वात करीजो के लिमडी निवाद छे, के लिमडी नो एक दम गरीब माना से, अन्ने ए साख बाजी वेची आने मान मान कोतानों पूरू करे, यह मां एक दिवस यह आएवा, के एने पच्चास रुपिया नो नफो थे गिया, जिन्गे मां कोई दी पच्चास रुपिया जोया पन नो था, इकले शीद्धो मिल मालिक ना घरे गया, अन्ने मिल मालिक ने कह से, शेठिया, तारे मिल वेच वीचे, तो आप पच्चास रुपिया नो के वो अभिमान आशे आनो, हवे आना पचीन प्रशंग जोये, के फ्रेड अने जूंग, बनने आधुनिक, मनो विग्नादना क्षेत्र मां, उच्चा मां उच्चा सिखरे गयला गणाई, मानवीना जीवन मां, अहम, शुब भाग बजवे चे, इनो ख्याल आपवा, हमने खुब मेनद करे लिए, आवा जूंग एक वगत खुब बांदा पढ़िया, पत्नी ने लागियो के कदा चे बेठा थाशे ने ये पोते पण सारा अभ्याशी आता पत्नी ना विविद संसोधन मा येमने उन्डो रसली देलो एड़े के आ जे जूंग चे एनी पत्नी निवाच चे तो के चे एनी पत्नी के तमें विद्वान चो अटला बदा वर्स तमें मानव मनना अभ्यासमा गाड़िया आजना तबके तमने कोई एवी बाबत लागे चे के जे हजी है तमारे माटे रहस्यमा ही रही वाई हाँ अवे अजूंग के चे के हाँ मानस जेने हूं कहे चे ते बाबत मारे माटे हम्मेशा कोईडा रूप रही चे आपने हूं विशे कई ज जानता न थे जे कही पाण जानता लागिये चे ते मात्र कोरी धार्णा वोच चे तो हूं तो हकिकत नी अंदर जे आग्नान छे या जीव पोता ने जे माने छे जे शरीर चे एज हूं एम माने छे पुण हकिकत नी अंदर ये शरीर ये पोते न थी तो पोते कोण छे ये ये लेके हूं कोण छो तो हकिकत मा दरेके दरेक जीव एक डानस्वरोप आत्मा छे पुण कोई पन जीव पोते पोता नी जातने ओड़कता न थी पोते आत्मा छे इवी मान्यता पन धरावता जीव बहुँ जोच्छा आसे इतले चगतना मोटा रणता लागिये चिये मात्र कोरी धाना वच्छे जुम नो आजवाब अत्तिसे साचो छे स्वव विशे आपने इलिके स्व पोता ना विशे पोता ना आत्मा विशे आपने गांडी ब्रह्म्नाओ माज राचिया करिये ची इना द्वारा आपना बहुत दा विहवारों चा अन्य एक अंतर भोमकामा विच्रे छे इन्य विष्वे आपने कस्षूज जानता ना थे असामानिय संसारी जीवनी वाद छे अग्नानी जीवनी वाद छे इवन धर्म करता चगत ना विश्वना जेकला जीव धर्म करे छे ये धर्म करता जीवनी अंदर पन बोज उच्छा पर्षंटेज जीव अईवा होए कि आविशे कहीं जानता होए बाकी तो आम जे गता नुगत धर्म करता आवे करता आवे बदू सारू थर्षे शारी गती मणसे आविज भाव ना रेती होए अब ये ना पच्छीनों प्रशंग छे के मध्यकाड मां हिंदी समुद्रमा माल द्वीप अने लक्ष द्वीप नामना टापूओ उपर एक हिंदू राजा नू राजिय चालतू होतो पत्नी ओना शोखीन आ राजा न पउत्रों अने प्रपउत्रों नी जंजाड एकनी बदी वधी गए कि दरेक ने भागे एक एक टापू जावियो पाटवी कोरना हाद मा मुख्य टापूनों राजिय सांपडियो तो हवे आ राजा के जैने घणी बदी राणियों और शेटले इने पुत दिकराने दिकराने ना दिकराओने बदा तो हवे बदानी वेशी नी करवा माठ्य थे बदाने खाले एक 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 टापू आए वोकिन थे तापू तो केला बदा आर्शे तो पन पाटवी कोरने मुख्य टापू मेड़ा राजा ए आद वीप ने पूलो वडे चारी बाजू ना तापू शाथे शांक्डि लिजेलो तो राजा ए तो मुख्य बदा तापू होने आम पूल बनावी बनावी ने भीगा करी नाए का तो सांक्डिल देलो तो चारे आप पाटवी ए एले के पाटवी कोवरे राज्य हात्मा लीदा पछी पेलू काम ए करियो कि बदा पूलो ने तोड़ा वी नाख्या एनि माताय पुछी हो कि आम सा माटे करे ए तो कि मारे प पथर ने तो के आपना टापू नी आसपास मजबूत किल्लो बांधवा नू काराण गाराण जो किल्लो बांधेलो होऑ तो उद करवानू पावे तो एनि मा के छे पन सामे तो कोई यूद नी तैयारी बतावी ना थी ये बताव सेज येम समझी औने आपने तो तयार जरे हो जोई है मने तो आ राजगुमार मा आपना अहंकारनी प्रतिकृती देखाएचे आ अहंकारने पौन शेतू तोड़वा मा अने दिवालो बांधवा मा राश्वाईचे यूतनी सामगरी भेगी करी राकवा माज इने वधरे रूची होईचे सामाटे तो के सामो अहंकार मारी शाथे लड़वा मागशेज सामे वड़ो इने अहंकार कीदा इने मारी शामे लड़वा मागशेज एक ख्याल उपर इना श्रस्त्र तयार थता होईचे येनी युद्ध प्रियता येने शंकासील बनावे चे आवा अहंकारे अने एक मुशिबत अभी करी चे एमाथी उगारो मेडवानो कोई रस्तो नहीं होई सवाल चे अहंकारना आ बंध्यार किल्ला माथी बहार निकडवा माटे सुँ कोई द्वारत नहीं होई अवे आ शब्दों बजाएवा चे के सादको जाने चे के एनुद्वार चे अनि द्वार खुले इना माटे दरेक दरेक सादको प्रयत्ना ने पुरुशात करता होई चे के जनाती इनौ पहंकार इननास थाए पना तो शामानिय जीवोनियो आचे पछि आ इंग्लेंड ना माराणी निवाच्छा के जना साम्राजय उपरती सुरज आथम तो नो तो एवी इंग्लेंड नी माराणी विक्टोरिया एक वकद मोड़े सुधी मंत्री मंड़नी बेठक मा अगर तेनी चर्चाव करती बेशी रही पछी आ राजमेल मा आवी खुब मुड़ू थाई गयो हतो एटले पोताना खंड मा जै पतिना खंड तरपनो द्वार खाखडावियो कई पन जवाब न मड़ता हैंने बार नो धदड़ावियो शामे थी पति है पुछियो के कौन छे तो के माराणी आम विक्टोरिया ये जवाब आपियो तेरेनों पति के चे हूं कोई माराणी ने ओड़कतो ना दे पौडवार मा आ रमणी नो केप उत्री गया इने ख्याल आवियो के राणी तो पूते प्रजा अने प्रजानों नी शामे आती अहीं तो एना सामराजियनों पन राजा अभू आतो विचार करी ने फरी थी बार नो खखडावियो तो अंदर थी पुछवा मायो के कौन तो क तमारी डार्शियो अवैरानी केचे तमारी डार्शियो क मारानी ये जवाब आपियो अने एशा थे बार नो खवडी जैओ कारण सुह तो कि अहंकरना किल्ल्ऊ मा अहंकरना खिल्ऊमा वी नमरप्रेमे मोट्ट्डु गाबडु पाडी दीतु हातो कोई किल्लो केचे अहंकार अन्हि despair एमां वी नमर प्रेमे मुठ्टू गाबळू पाड़े दी दुआ तुँ खरेज अहंकार एक किल्लोज चे अन्हे प्रेम्नु द्वारज आपड़ने तेना संकुचित द्वार मां थी महार काड़ी शके अने अन्यंति यात्रार पंथे लईजेई शके अहंकार एलेक शुद्रता एमाथी मुक्त करीने प्रेमज आपने परम विराटनो श्पर्ष करावी शके हवे यहां आपनो जे विशेई छे के जेनी अंदर प्रेम ना पुष्पो छे अहंनी आग आने प्रेम ना पुष्पो तो अखिकत नी अंदर तो आ इंग्लेंडी महाराणी उन्नो प्रशंग आएवा के जेमा ए एना पती जेनी आपड़े महाराजा क्यवाई के नी खबर न थी पौण एना पती ना रूम में जवोतु पन ज्यांसुदी एनी अंदर महाराणी पणानो अभिमान अतु ज्यांसुदी द्वार नकुईलों पन ए अभिमान ज्यारे एननो ओगड़ी गयो ज्यारे ए प्रेम नुद्वार खोली गयो बस अभिज रिते हैं पोता ना अहमने मुकि अन्ने देव गुरु नी जीवे खुब प्रेम पुर्वक भक्ति करवानी से आप भक्ति थी जे अंदर ना द्वार खोलवा छे ए द्वार खुली जीशक्षे हवे आए एक सलस्प्रशन छे के जापानी कवी योन नागुची ना काव्यों मा पस्चिम ना भोतिक वादी जग मंगाटने बदले पूर्वनो रहस्यवाद जिल मिल थाई छे जिवन ना रहस्यवने तेमने काव्यों उप्रांत टचुक्डी बोध कथाओं मा पण स्रसरीते उतारी आप्या छे अने आज एक टचुक्डी कथा छे एमानी आपड़े आएक कथा छे के जेमा एक बिंदुनी वाद आलेखी छे बिंदु पाणीनु बिंदु एनी वाद छे के एक शिंदु ओतो लेके शागर के निरंतर उचाडा मारिया करतो एना मोजा किनारे अफडाया करता किनाराना पथरों पर थी पाणी पाच्छु सागर मा ठलवातों इवामा एक बिंदु लिस्दा पत्थर ना खोडामा बेशी करतों लिष्णु पत्थर अन्य बेजिक हो पथर है पुछी उखिए कि रे तु केम छूपायो तो आप बिंदु गेचे के राक्षस थी ठाकी गईयो छूँ तो कियो राक्षस, तो क्या हुआ दर्यो मारे एनी हरीफाई करईच्या आप बिंदु केचे राक्षस केचे ना थी ठाकी केचे यहां थी आम बिंदु उभू थिए अन्ने चता केचे मारे एनी अरिफाय करवी चे तो केचे पागल सुरज्थी सडगी ने तू क्या अद्रश्य थाई जे एनी और कोई ने ख़वर ने पड़े यहां बिंदु चे शुर्य ना किरणा आवे ले बास्मी बवन थाई उड़ी जाई तो केचे एवरत्य तू कोई ने ख़वन ने पड़े विराट साथे नो शबन तोड़ी अने ते तारी जातने क्षुद्र बनावी दीचे इर्षा इर्षकार अने हिंता नी भावनाए तने अहंकारी बनावेल चे सागर तो सोशो हाथ लंबावी ने तने निमंत्र नापेशे एनो प्रेम हजू ओछो तो नथी तारा प्रेमना द्वार उगाड एक कुदको मार तू बिंदू मटी जैस अने श्वयाम सिंधू बनी जैस सागर साथे स्पर्दा करवानो तारा माटे आज रस्तो चे किमके इनने सागर नियारिफाई करवी ती ने तो इनने आ रस्तो बतेवा तो यहन नागुची शमापन मा कहे छे के हुँ पन परम्चैतन्याना सिंधूती अलग पड़ी गयो छे अलग ताय सर्जेली एक अहम ताय मने क्षुद्र बनावी जीतो छे इतले ज अने सु परिस्तित थेचे तो के वाड़ा वाड़ी ने अम बदा वाड़ा उपा थियाओ धर्मना यह वाड़ा वाड़ी ने क्षुद्र बनी ने आनन्द मानिशकाई नहीं विराट नो स्पर्ष्रज आनन्द आपी शक्षे तो आपड़े विचारिये क्या जापा निकवी एनि आ टुकी वारता अन्ने ए टुकी वारता नि अंदर आ कितलों बदो आध्यात्मा नि अंदर एने समावी दितो छे संतो ये गायू छे के प्रेम गली अति साकरी तामे दो नशमाई अति विशाड हुआ छता अति विशाड हुआ छता अहम माटे प्रेमनी दुनिया बहुत शाक्डी से एमा अहमने माटे जराई स्थान न थी आत्मान जे श्वभाव छे के जिनी अंदर प्रेम रहेला छे ए प्रेम जो आपने प्राप्त करवा हुए तो आहम से ने जवोज छुई है अति विशाड हुआ छता अहमने माटे प्रेमनी दुनिया बहुत शाक्डी छे एमा अहमने माटे जराई स्थान न थी हवे आ प्रसंग छे के एक शुफी संत छे जुपडी ने द्वारे टकोरा पढ़िया अंदर ती आवाज आवियो के कौन तो के हूँ ले तर तर जच केछे शुफ काम छे बाणू घड़ केम तो के जगा जो ये छे ले अंदर ती केछे के नहीं मडे अहीं तो हूँ तो छेज या बिजा हुने माटे जग्या क्या थी थाए थोड़िवार मोन वड़ी बारती टकोरा पढ़्चो अंदर ती प्रस्ना के कौन अंदर तो हूँ तो हूँ आदनी वक्ति कैसे के तू कौन तो के तू आम बारती जवाब बारणू तर तर जोगड़ी गयो तारण के त्या हूँ अने तूना शवाल नोता रहा एक ने अद्वेतनी वाद आती एक अने अद्वेतनी वाद आती तिरश्कार माटे कोई स्थान नोतू मात्र सरण स्नेहनूज साम्राजी आतू इतले के से के अभिमान से ए प्रेम ने तोड़े से अभिमान से ए प्रेम ने तोड़े से कारण के एनू काम तोड़वानों से त्यारे प्रेम अभिमान ने तोड़े से कारण के एनू काम जोड़वानों से एक नू काम तोड़वानों और एक नू काम जोड़वानों हुआ है हुआ है हुआ है तो हुआ है होती हैं, तो अपने जमीन नी अंदर बीज बावी है, पसी तर तर येनों कोटों फुटी न अंकूर बारा आ रहे, आने प्रगट थाई, येनों कोई जायरात करें चाहे, साचो प्रेम विज अंकूर नी जेम प्रक्टे येनी कोई जायरात न थी होती, येनों प्रागट ये मोन मा जोईचे, येना प्रागट वानों कोई आसई ना होई, आ जे वातों छे ये बद्धी वात कदतनों समझाए, शुक्ष्म वात छे, ये श्रमजवानों प्रयात मा कर प्रागट वानों कोई आशे ना होई, अहम सुन्यतानी भूमका माथिज, येना अंकूर सहज भावे जागी जाए, अने आवो साचो प्रेम स्वाभाविक होई, इतले के पुरुत्रिम नहीं, आत्मानी अंदरज रहेलो जे गुण रूपे रहेलो जे प्रेम से श्वाभाविक प्रेम से, अने खाले देखा देखेनों, भार्ति जे प्रेम होई, ये तो कृत्रिम प्रेम होई, श्वार्ति प्रेम होई, श्वार्ति प्रेम होई, तो, हम सुन्यतानी भोमका मातीज एना आंकूर सहज बावे जागी जाए आवो साचो प्रेम श्वाबाविक होई सुर्योद ही जेवो ए तमाम वादडों ना पड़दा पाचरती अचाना जग मगाट वे रहे साचो प्रेम होई आकस्मिक वर्षा जेवो स्पर्ष करे तेने स्निक्दा अने शितर बनावे साचो प्रेम होई पुष्पन विकास जेवो एनों पमराट अनयासे अंतर ने शहुरब्ती छलका विजाए साचो प्रेम होई माड़कना स्मित जेवो निर्व्याज, निर्दोश, शरण, आननसंभर, आननसंभर अने पड़गानी इच्छा वगर्णो परिती महाँ बातलो उच्छो के साचो प्रेम बीजने अंकुर नी जेम प्रक्ते इननी कोई जायरात नथी होती इनु प्रागटिया मोनमा जोई छे इना प्रागटवानों कोई आशय ना होई अहम सुन्यतानी भोमका माथिज इना अंकुर शहज भावे जागी जाय शाचो प्रेम श्वाभाविक होई शुर्यो देजेव ये तमाम वादडों ना पड़दा पाचरती अचाना जग मगाट वे रहे शाचो प्रेम होई आकस्मिक वर्षा जेवो स्पर्ष करे इनने स्निग्द अने शितर बनावे शाचो प्रेम होई पुष्वन विकास जेवो ये नो पमराट अना याशे अंतरने शौरब्ती चलकावी जाई शाचो प्रेम होई बाड़कना स्मित जेवो निर्वियाज, निर्दोष, शरण, आनन संभर अने पड़गानी इच्छावगर्ण आ जे प्रेम से स्वाभाविक प्रेम से के श्वारूप दर्शयव अवे आएक छेलो प्रशंग आपड़े लिए के तथागत भुद पासे एक नवो शीश्य आवेला प्रवचन पछीना वारतालाव वक्ते तेने गुरु ने पूछियो के मारी एक शंका छे लेकिशे बोलो आम तथागते आगना पे तो केशे के साधी कुटिर ने मंदीर बना भी शकाए साबढ़ जाओ साधी कुटिर ने मंदीर बना भी शकाए हाँ जे कुटिर मां दिवो प्रक्टे ए तुरन तज मंदीर बनी जाए ने साबढ़ एक बिजी वाद पन कव के जयां सम्यक प्रेमनों प्रकास प्रक्टे छे या जीवन आपो आप मंदीर बनी जाए छे अने परमात मां श्वयम प्रकाशित बनी अने त्या जड़ खडवा लागे छे तो वे साधी कुटिर ने मंदीर बना अमड़ एक खली एक दिवो भले जूपड़ी होए साध कुटिर छे पन दिवो करे एक ले मंदीर अने अनुशंदा नियंदर जी वाद करी अधभूत वाद छे कि जयां सम्यक प्रेमनों प्रकास प्रक्टे छे जीवन आपो आप मंदीर बनी जाए छे ग्णानी मात्मा हो छे एना रदय नी अंदर प्रेम अम सहजरी ते व्यक्त सतो है ने पशी गम्मे ते वह व्यक्ति कि जे ए मात्मा ने तिरस्कार तो होए तो पण कि तिरस्कार व्यक्ति व्यक्ति उपर पण इनों प्रेम तो एक स्वर्खोज वेता होए तो जहां सम्यक प्रेम नों प्रकास चे यहां जीवन आपो आप मंदीर बनी जाए छे अने परमात्मा किमके ज्यां गडान छे ज्यां अहम गयो छे अने खरे खर जे हूं इनी शाची ओडखन थे गई छे कि जे जे सरीर मां हूं पड़ा नी मानियता आती यह हूं पड़ू सरीर मां थी निकड़ी अने आत्ममा लाएगू साची रीते तो एनों जीवन आपो आप मंदीर बनी जाए छे अने परमात्मा श्वयम प्रकासित बनी अने तिया जड़ख़वा लागे छे मंदीर निवाचे ने तो वे असरीर चेज मंदीर बनीगी जो अंदर भगवान आत्मा प्रगट थे आतो अने हवे अतथा गते लेके बूद किये छे के वत्स तमाम दर्शनों नू दर्शन आछे जीवनमा सम्यक प्रेमनो दीप प्रक्टावो तमने तमाम प्रकास मड़ी जशे आपने अहम ताना अंधकारने ओगाडवा प्रेमनो दिपक प्रक्टाविये अने जीवनमा इवाद दिविय तेज प्राप्त करिये के आ जगतनो एक्के खुण आपने माटे अंधारो ना रही जाए तो अवे आत्मानो प्रकाश तो प्रकास के ओछे कि पसी त्यां क्या एने अंधारो ना रिये प्रेमनो दिपक प्रक्टाविये अने जीवनमा इवाद दिविय तेज प्राप्त करिये के आ जगतनो एके खुणो आपना माटे अंधारो एटले के अंधकार वाडो रही ना जाए प्रेमनो ए प्रकास आपनी मोंगी मुडी बनी रहे तो आप्रकास प्राप्त करवा माटे थाइने जग एको एक मुमुख्षु पुरुषाद करी रहा चे अने छता ज्यांसुदी अग्णान चे त्यांसुदी वत्ता ओछा प्रमन नी अंदर आ सरीर नी अंदर मारा पणा नी मानियता तो चीवनी रहेली होई चे ज़िए अज़िए ने होई चे एक मानियता ने दूर करवानी चे यह अभिमान चे ने दूर करवानुचे अन्ने एक उपाय प्रेम ना पुष्पो चे बतायों के जिन्नों आपने श्वरु आपना आश्वाधिय नी अंदर जुए तो शर्वे मुमुख्षु के जिए आप बध्धानों जे लक्ष चे एक श्म्यक दर्षन चे आप अन्ने एक श्म्यक दर्षन सुधी पोच्वाने माटे थेंए ने अंतकरन नियन्दर अंतकरन इंदर पन शुक्ष्मा इना थी पन वदू शुक्ष्मा रिते जहां सुधी आज़ी अगनाम मुझे अंधकार छे ये अंधकार में जाहें यह अंधिकार ने दूर करवा माट्टे थे इनने अपनों समग्र प्रेम अपने देव ने गुरुमा ठालावानाश्य। समग्र पने अड़िदार्श भायना पत्र नी यंदर से ने अन्ने आविरिते प्रेम ठालोश्य। समग्र प्रेम अन्ने अथने धालावन गुश्य। अन्ने एक्डम जाग्रत भावाक है तो आत्मा नbert एक्डम जाग्रत भाव करें रह से ने पस्तो आहम बदान जाय तवी शुब भावन्हा श्रह आजनोजे श्वाद्येचे, श्वाद्ये हो याँ पूरो करचु। श्रगुरु देवकी चे.